नमस्कार, आप सभी का अगेंस्ट CORRUPTION 99 में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम लोग इस चैनल के माध्यम से जानेंगे किस प्रकार rti के माध्यम से बिहार के IPS ऑफिसर की मनमानी एवं सौ समय कार्य नहीं करने का खुलासा किया गया है तथा उसके जांच रिपोर्ट की मांग करने पर भी आवेदक शिकायतकार वादी को जांच रिपोर्ट जानबूझकर नहीं दी जा रही है। चलिए, जो इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं वो अवश्य सब्सक्राइब कर लें तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल पर भी क्लिक अवश्य कर लें, जिससे इस तरह के उपयोगी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे तथा इसे एक लाइक अवश्य करेंगे तथा अधिक से अधिक शेयर करेंगे, जिससे हर भारतीय को इसकी जानकारी आसानी से हो सके और वे भ्रष्टाचार के खिलाफ rti का प्रयोग आसानी से कर सके। मैं एक दिव्यांग लड़का हूँ, इसलिए मैंने न्यायालय राज्य आयुक्त नहीं सकता बिहार के समक्ष एक पुलिस अधीक्षक और एक थानाध्यक्ष के खिलाफ शिकायत वाद दायर किया था, जिसमें दोनों प्रतिवादीगण को उपस्थित होने के लिए समय निर्धारित किया गया था। आप लोग देखें, यह मैंने डार्क कर दिया है। पुलिस अधीक्षक मधेपुरा से अनुरोध है कि सभी संबंधित प्रतिवादी पदाधिकारियों से प्रतिवेदन समेकित करते हुए आप स्वयं अथवा अपने प्राधिकृत प्रतिनिधि के माध्यम से न्यायालय राज्य आयुक्त निःशक्ता कार्यालय कक्ष पुराना सचिवालय सिंचाई भवन परिसर पटना इतना के समक्ष दिनांक 11/12/2020 को समय 11 बजे पूर्वाह्न में प्रश्नगत दावे का उत्तर देने हेतु उपस्थित हों। उस समय राज्य आयुक्त शिवाजी सर थे, जिनका साइन भी है। यह आदेश होने के बावजूद न तो इस पर कोई कार्रवाई की गई थी, न ही 11/12/2020 को 11 बजे कोई भी प्रतिवादीगण कोई प्रतिवेदन लेकर उपस्थित हुए थे। इस संबंध में मैंने जब आप लोगों को दिखा रहा हूँ, rti लगाया, या मैंने एक माह पहले ही rti लगाया। आप लोग पत्रांक दिनांक भी देख सकते हैं। यह पत्रांक दिनांक है 1434 दिनांक 10 नवंबर 2020। इसी से संबंधित मैंने यह rti कब लगाई आप लोग देखें, 18/10/22 को मैंने जब यह rti लगाई तो इसके बारे में जानकारी देते हैं। दो लगभग दो वर्ष बाद इस पर यह देते हैं। पुलिस अधीक्षक कार्यालय मधेपुरा के लोक सूचना पदाधिकारी सह पुलिस अधीक्षक की सूचना अधिकार अधिनियम 2005 के तहत स्पीड पोस्ट संख्या के माध्यम से प्राप्त आपके दिनांक 18 दस बाईस के हस्ताक्षरित आवेदन प्रपत्र क के आलोक में सूचित किया जाता है कि अधोअक्षरित के कार्यालय ज्ञापांक इतना दिनांक उन्नीस ग्यारह बाईस के माध्यम से राज आयुक्त निसक्ता बिहार पटना को प्रतिवेदन समर्पित किया जा चुका है। अब देखिए, यह लोग इतनी मनमानी करते हैं बिहार के एसपी होकर, जो कि एक बहुत बड़े पद की जिम्मेवारी संभाले हुए हैं, जिनके रिपोर्ट पर किसी को फांसी की भी सज़ा हो सकती है या किसी को रिहाई भी हो सकती है, लेकिन ये लोग अपने पद का, अपने समय का, अपने पावर का गलत उपयोग कर दोषी पर कार्रवाई ना कर निर्दोष को भी फंसाने का काम किया करते हैं। और जब rti लगाई जाती है तो उससे संबंधित सूचना ससमय देते भी नहीं है। या मैंने इस रिपोर्ट की मांग rti के तहत किया था। आप लोग देखें, मैं मांगी गई सूचना में क्या लिखा है। न्यायालय राज आयुक्त निसक्ता बिहार के पत्रांक चौदह चौंतीस दिनांक 10 नवंबर 2020 द्वारा पुलिस अधीक्षक मधेपुरा को नोटिस किया गया था। इस संबंध में जानकारी चाहता हूँ। पहला, तत्कालीन पुलिस अधीक्षक का नाम एवं वर्तमान पता एवं पद जिसे उस समय कार्रवाई करनी चाहिए थी। दूसरा, तत्कालीन पुलिस अधीक्षक द्वारा की गई कार्रवाई से संबंधित संचिका की प्रमाणित प्रति दी जाए। तीसरा, दोषी पर की गई कार्रवाई की संपूर्ण जानकारी दी जाए। की गई जांच प्रतिवेदन की प्रमाणित प्रति दी जाए। चौथा, उस पदाधिकारी का नाम व पदनाम बताया जाए जिसे कार्रवाई करनी थी पर ससमय नियमानुसार कार्रवाई नहीं किया गया। इस कारण दोषी पदाधिकारी पर कहां और किस आधार पर कार्रवाई की जाएगी, सकारण बताया जाए। भेजे गए नोटिस की प्रमाणित प्रति संलग्न है। इस प्रकार जब मैंने rti लगाई तो ये अब दो साल बाद लगभग कहते हैं कि यह राज्य आयुक्त निसक्ता को प्रतिवेदन दे दी गई है, लेकिन मैंने उस प्रतिवेदन की मांग rti के माध्यम से खुद किया तो मुझे जांच प्रतिवेदन नहीं दी गई। इसका अर्थ है कि अब भी पुलिस अधीक्षक द्वारा जानबूझकर गलत रिपोर्ट कर दिया गया होगा, जिसकी जानकारी वो मुझे नहीं देना चाहते हैं और पद का उपयोग कर rti का उल्लंघन कर रहे हैं। इसके खिलाफ हम लोगों को क्या कदम उठाना चाहिए, आप लोग कमेंट कर अवश्य बताएंगे तथा इस चैनल को सपोर्ट कर मुझे भी सपोर्ट करेंगे, जिससे मेरा भी आत्मविश्वास बढ़ेगा और भ्रष्टाचार के खिलाफ मैं भी लगातार लड़ता रहूँगा। आप लोग इस चैनल को अवश्य सपोर्ट करें तथा भ्रष्टाचार के खिलाफ rti का प्रयोग करते हुए भ्रष्टाचार को उजागर करें तथा उसके खिलाफ शिकायत बात दायर भी करें। जय हिंद।